तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे TATA STEEL LIMITED के बारे में। So guys, Tata Steel Limited की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर सात कंपनियां एक साथ मर्ज होने वाली है टाटा स्टील में। सो गाइस, टाटा स्टील खुद उन कंपनीज में आता है और यहाँ पर अगर देखें तो सातों की सातों जो कंपनियां हैं वो यहाँ पर टाटा कंपनी की ही है। तो गाइस, यहाँ पर अगर देखें इस न्यूज़ के बाद टाटा स्टील में एक तगड़ा मोमेंटम हमें नज़र आया। यहाँ पर एक चीज़ अगर मैं कहूँ तो स्टॉक यहाँ पर ज़्यादा रिटर्न्स के साथ क्लोजिंग नहीं दे पाया, बट आने वाले टाइम में एक बड़े मोमेंटम्स यहाँ पर क्रिएट करने वाला है। कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स भी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। आज मार्केट डाउन था, अगर आज मार्केट में थोड़ा भी दम होता, थोड़ा भी रिवर्सल आता तो टाटा स्टील में भी बड़े मोमेंटम्स हमें देखने को मिल सकते थे। सो गाइस, काफ़ी कुछ बातें करेंगे TATA STEEL LIMITED की तो इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस, यहाँ पर अगर देखें तो सात बड़ी कंपनियाँ यहाँ पर मर्ज होने वाली हैं। उन कंपनियों में अगर देखें तो ये कंपनियां टाटा स्टील में मर्ज होगी गाइस, जिसमें टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट आएगा, द, द तीन प्लेट कंपनी आएंगी और यहाँ पर टाटा मेटालिक है, टी आर एफ लिमिटेड है और the Indian steel and wire product, Tata steel mining and S N T mining company. तो गाइस ये टोटल कंपनियां जो है वो टाटा स्टील में मर्ज होगी। टाटा स्टील गाइस यहाँ पर अगर देखें तो थाउजेंड प्लस ये शेयर मिल रहा था काफ़ी टाइम पहले, बट यहाँ पर वन एस टू टेन का, यहाँ पर टेन एस टू वन का यहाँ पर स्प्लिट हुआ था स्टॉक में। उसके बाद स्टॉक में अगर आप देखोगे तो आपके पास अगर एक शेयर भी होता तो आपको उसके बदले दस शेयर मिल गए होते। तो यानी अगर देखें तो यहाँ पर आपको एक बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है। और ऑलरेडी अगर आपके पास पहले शेयर भी नहीं थे तो भी आप अभी खरीद सकते हो। टाटा स्टील अभी भी सौ रुपये के आसपास ही ट्रेड कर रहा है, एक सौ चार रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो बिल्कुल अभी भी मौका है इस स्टॉक में इन्वेस्ट करने का। तो गाइस यहाँ पर लेवल्स अगर मैं आपको बताऊँ तो आप देख सकते हो, इन्हीं लेवल्स के बारे में मैंने कल भी डिस्कस किया हुआ था। यहाँ पर मैंने पैटर्न क्रिएट किया था और उस पैटर्न के हिसाब से एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि स्टॉक में एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न था। स्टॉक में आज ब्रेकआउट मिला और आप देख सकते हो गाइस एक सौ आठ रुपये के आसपास शेयर गया था, वहीं से इसमें नीचे क्यों रहा क्योंकि यहाँ पर अगर देखें तो मार्केट काफ़ी ज़्यादा वीक नज़र आ रहा था। तो यहाँ पर अगर मंडे के लिए मैं बताऊँ तो यहाँ पर भी आपको एक पैटर्न नज़र आएगा और ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक फिर से ऊपर जाने के लिए रेडी रहने वाला है। वहीं एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे मैं बात करूँ, एज अ लॉन्ग टर्म यानी मैं बात कर रहा हूँ तीस मिनट के टाइम फ्रेम पर, तो स्टॉक यहाँ से गिरता हुआ आपको नज़र आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस यहाँ से गिरता हुआ नजर आया, यहाँ से सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे सपोर्ट लिया, फिर यहाँ से रिजेक्शन लेके नीचे आया, तो यहाँ पर ब्रेकआउट मिलता है तो Stock में एक सौ दस रुपये तक की रैली भी हमें देखने को मिलने वाली है। तो बिल्कुल आप पॉजिटिव रह सकते हो मंडे के लिए भी। और वही बात करें तो Stock में बड़े टाइम फ्रेम पर, यानी मैं बात करूँ वन वीक के टाइम फ्रेम पर, तो और भी ज़्यादा आप पॉजिटिव रहो, क्योंकि यहाँ से Stock में कंसोलिडेशन के बाद एक ऊपर का मोमेंटम आया था, फिर Stock नीचे आया था, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, तो यहाँ से भी pole and flag type pattern create हो रहा है, आप देख सकते हो खुद ही। तो यहाँ से भी और एक मोमेंटम आ सकता है। एक सौ बीस रुपये से एक सौ पचास रुपये तक की एक रैली आपको देखने को मिल सकती है TATA STEEL LIMITED में। तो बढ़ते हैं आगे। सो गाइस अब बात करेंगे यहाँ पर टाटा स्टील में कि वॉल्यूम रहा है वो आगे देखेंगे, बट कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े पॉजिटिव नजर आएंगे। बिल्कुल 84% लोग यहाँ पर Share में आपको पॉजिटिव नजर आएंगे, उसमें से 82% लोग बाय करने के लिए और 2% लोग होल्ड करने के लिए कह रहे हैं, और 16% लोगों की ओर से यहाँ पर Stock में अगर आप देखोगे तो सेल करने के लिए भी कहा जा रहा है। साथ ही गाइस बात करें तो Stock में 16% लोगों की ओर से यहाँ पर, अ, सेल करने के लिए Stock में कहा जा रहा है। वही बात कर ले इसमें वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम आज तगड़ा नजर आया है, लगभग 12 करोड़ से भी ज़्यादा की डिलीवरीज आज Share में उठाई गई है। वही बात करें तो Stock में न्यूज़ तो हमने देख ली, और यहाँ पर अगर देखोगे TATA STEEL क्लोजिंग कहाँ पे दी है, किस पर्टिकुलर लेवल पे क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है, एक सौ चार रुपये जीरो, अ, चालीस पैसे के, एक सौ चार रुपये चालीस पैसे के आसपास एक क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। और जीरो पॉइंट अस्सी, अ, पैसे तक की एक बढ़त भी नजर आई और zero point seventy seven percent के हिसाब से इसने क्लोजिंग दी है। सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.